हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है my KC point में। फ्रेंड्स, आज है 15 मार्च और 15 मार्च से जितने भी important current affairs के क्वेश्चंस बनेंगे उन सभी को इसमें डिस्कस करेंगे। साथ ही इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हो सकते हैं सभी फैक्ट्स को भी डिस्कस करेंगे। तो पहला प्रश्न है, 11 मार्च 2021 को राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? इसका हमारा राइट आंसर है बी, 36वां स्थापना दिवस मनाया है। 11 मार्च 2021 को राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो ने अपना 36वां स्थापना दिवस मनाया है। इस कार्यक्रम की अध्यक्षता केंद्रीय गृह सचिव अजय कुमार भल्ला ने की है। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो अपराध और अपराधी के बारे में सूचना इकट्ठा करना है और यह संगठन गृह मंत्रालय के अधीन काम करता है। बात किया गया है इसमें एनसीआरबी की, तो एनसीआरबी का full form national crime records bureau होता है, जिसे हिंदी में राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो कहा जाता है। इसकी स्थापना 11 मार्च 1986 ईस्वी को हुई थी और इसकी मुख्यालय है नई दिल्ली और इसके अध्यक्ष रामफल पवार है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रवासी राशन कार्ड धारकों के लिए मेरा राशन मोबाइल ऐप को किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? इसका हमारा राइट आंसर है डी, उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय के द्वारा इस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया गया है। उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय द्वारा मेरा राशन मेरा मोबाइल ऐप को लॉन्च किया गया है। इस ऐप का उद्देश्य है देश में प्रवासी मजदूरों और उनके परिवारों को सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत राशन मिलने में सहूलियत दिलाना है। नेक्स्ट प्रश्न है, BRICS contact group on economic and trade issues की पहली बैठक की अध्यक्षता किस देश ने की है? इसका राइट आंसर है बी, भारत देश के द्वारा इस पहली बैठक में अध्यक्षता की गई है। हाल ही में ब्रिक्स संपर्क समूह की आर्थिक एवं व्यापारिक मुद्दे पर पहली बैठक की अध्यक्षता भारत ने तो की है, लेकिन इस बैठक का आयोजन 9 से 11 मार्च तक किया गया है। बात किया गया है इसमें ब्रिक्स की, तो ब्रिक्स 5 देशों का समूह है। पहले इसे ब्रिक के नाम से जाना जाता था, लेकिन 2010 में दक्षिण अफ्रीका के शामिल होने पर ब्रिक्स नाम से जाना जाने लगा। इसकी मुख्यालय है शंघाई यानी चीन में, और ब्रिक्स के सदस्य देश हैं ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा किस मध्य अमेरिका देश को हाल ही में मलेरिया मुक्त प्रमाणित किया गया है? इसका हमारा राइट आंसर है डी, अल सल्वाडोर को।
हाल ही में डब्ल्यू एच ओ के द्वारा मलेरिया मुक्त प्रमाणित कर दिया गया है। जब किसी देश में किसी बीमारी के स्थानीय संचरण कम से कम तीन वर्षों तक देशव्यापी रूप से भंग अथवा नाकाम रहती है तो उस देश को मलेरिया मुक्त प्रमाण पत्र प्रदान कर दिया जाता है। अल सल्वाडोर विश्व स्वास्थ्य संगठन से मलेरिया मुक्त प्रमाण पत्र हासिल करने वाला मध्य अमेरिका का पहला देश और संपूर्ण अमेरिका में तीसरा देश बन गया है। बात किया गया है इसमें डब्ल्यू एच ओ की। डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन। इसकी स्थापना 7 अप्रैल 1948 ईस्वी को हुई थी और इसकी मुख्यालय है जिनेवा, जो कि स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ग्लोबल आयुर्वेद फेस्टिवल के कौन से संस्करण को संबोधित किया है? इसका हमारा राइट आंसर है ए, चौथे संस्करण को संबोधित किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से 12 मार्च 2021 को ग्लोबल आयुर्वेद फेस्टिवल के चौथे संस्करण कार्यक्रम को संबोधित किया है। यह फेस्टिवल 12 मार्च से 19 मार्च 2021 तक चलेगा और आयुर्वेद और चिकित्सा के पारंपरिक रूपों को बढ़ावा देने के लिए ग्लोबल आयुर्वेद फेस्टिवल को मनाया जाता है और आयुर्वेदिक उत्पादों के फायदे के बारे में लोगों को जागरूक करना है। नेक्स्ट प्रश्न है, कॉन्फेडरेशन ऑफ अफ्रीकन फुटबॉल के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? इसका हमारा राइट आंसर है बी, पेट्रिस मोटसेपे को हाल ही में इसके अध्यक्ष बनाया गया है। बात किया गया है इसमें सी ए एफ की, तो इसका फुल फॉर्म होता है कॉन्फेडरेशन ऑफ अफ्रीकन फुटबॉल। इसकी स्थापना 8 फरवरी उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी को हुई थी और इसकी मुख्यालय है गिंगा। इसमें जितने भी प्रश्न दिए गए हैं सभी प्रश्न फ्रेंड्स मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। तो आई होप वीडियो आपको पसंद आ रही होगी, तो वीडियो को अवश्य ही लाइक करें। आइए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न है, क्वाड शिखर सम्मेलन 2021 में भारत की तरफ से अध्यक्षता किसने की है? इसका राइट आंसर है बी, नरेंद्र मोदी के द्वारा अध्यक्षता की गई है। क्वाड को एशियाई नाटो के रूप में भी जाना जाता है और यह एक अनौपचारिक रणनीतिक मंच है जिसमें भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया शामिल है। नेक्स्ट प्रश्न है, किस देश ने अंतरिक्ष में अपना पहला सैन्य अभ्यास अस्ट्रा एक्स शुरू किया है? इसका हमारा राइट आंसर है ए, फ्रांस देश के द्वारा इसकी शुरुआत की गई है। अस्ट्रा एक्स फ्रांस का पहला अंतरिक्ष सैन्य अभ्यास है और यूरोपीय देशों में भी पहला है और फ्रांस ने अपनी रक्षा करने की क्षमता का परीक्षण करने के लिए अंतरिक्ष में अपना पहला सैन्य अभ्यास शुरू कर दिया है और इस पाँच दिवसीय सैन्य अभ्यास अस्ट्रा एक्स का उद्देश्य फ्रांस के उपग्रहों और अन्य रक्षा उपकरणों पर हमले के खिलाफ क्षमता का विश्लेषण करना है। इसमें बात किया गया है इस फ्रांस की, तो फ्रांस यूरोप महाद्वीप में स्थित है। फ्रांस की राजधानी है पेरिस और करेंसी है यूरो। नेक्स्ट प्रश्न है, एनएचएआई ने कितने घंटे में 25.54 किलोमीटर सड़क बनाकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है? इसका राइट आंसर है डी, 18 घंटे में इतने किलोमीटर सड़क को बनाकर विश्व रिकॉर्ड को बना लिया है। National highway authority of India NHAI ने केवल 18 घंटे में 25.54 किलोमीटर सिंगल लेन सड़क बनाकर विश्व रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। और एनएचएआई ने यह कारनामा विजयपुर और सोलापुर के बीच एनएच 52 पर बनाया जा रहे चार लेन हाईवे पर किया है। इस हाईवे पर मात्र 18 घंटे में 25 किलोमीटर से अधिक की सिंगल स्ट्रेच सड़क का निर्माण किया गया है। बात किया गया है इसमें एनएचएआई की, तो भारत में जितने भी राष्ट्रीय राजमार्ग हैं उनकी देखरेख और बनाने का कार्य एनएचएआई करता है, जिसका फुल फॉर्म होता है national highway authority of India, जिसे हिंदी में भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण कहा जाता है। एनएचएआई की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में हुई थी और इसकी मुख्यालय है नई दिल्ली और अध्यक्ष हैं सुखबीर सिंह संधू। फ्रेंड्स, इसमें जितने भी प्रश्न दिए गए हैं सभी प्रश्न आपके नेक्स्ट एग्जाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं। तो आई होप यह वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।